अस्सलाम वालेकुम dear students, welcome to VU Vicky. हम लेके आए हैं आपके लिए C S four zero three database management system के कंप्लीट वीडियो लेक्चर्स, जिसमें आपको शॉर्ट लेक्चर्स में सारे का सारा सिलेबस कवर करवाया जाएगा और एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से भी आप हमारे लेक्चर्स को आ, सुन सकते हैं, because ये सारे के सारे लेक्चर्स आपकी बुक से दिए गए हैं जो कि हैंडआउट्स वर्चुअल यूनिवर्सिटी की तरफ से प्रोवाइड किए गए हैं। सो that हम डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम की बुक स्टार्ट करने जा रहे हैं which is C S four zero three. इसका लेक्चर नंबर वन हम आज करेंगे, जिसमें डेटाबेस का इंट्रोडक्शन करेंगे, डेटाबेस क्या है और किस लिए हम इसको कंप्यूटर साइंस में इतनी इम्पोर्टेंस देते हैं और इसके कहाँ कहाँ पे यूजेस हैं और क्या क्या इसके एडवांटेजेस हैं। सो लेक्चर नंबर वन हम अभी स्टार्ट करने जा रहे हैं। लेक्चर नंबर वन के स्टार्ट में इसका ओवरव्यू दिया गया है कि इसमें हम डेटाबेस का इंट्रोडक्शन, डेफिनेशन और इम्पोर्टेंस वगैरह पढ़ेंगे। और उसके बाद ये जो पैराग्राफ है इसमें आपके कोर्स का इंट्रोडक्शन है, यानी सी एस फोर ज़ीरो थ्री का इंट्रोडक्शन है कि इसमें कंप्लीट आपको क्या क्या पढ़ाया जाएगा। सो इसको आपको प्रिपेयर करने की ज़रूरत नहीं है, हम डायरेक्टली आएंगे डेफिनेशन पे। डेटाबेस की डेफिनेशन, डेटाबेस क्या है? A shared collection of logically related data, यानी डेटा को कलेक्ट करना, कौन से डेटा को जो लॉजिकली रिलेटेड हो, design to meet the information needs of multiple users in an organisation. किसी ऑर्गेनाइजेशन के यूजर्स की नीड्स को पूरा करने के लिए जो डेटा कलेक्ट किया जाता है लॉजिकल फॉर्म में, यानी कंप्यूटर में, उसको हम क्या कहते हैं? डेटाबेस। तो बेसिकली डेटाबेस एक रिकॉर्ड है, किसी भी चीज़ से रिलेटेड एक रिकॉर्ड रखा जाता है किसी ऑर्गेनाइजेशन में, किसी बिजनेस में, हर कहीं एक रिकॉर्ड रखा जाता है। तो उस रिकॉर्ड को अगर हम कंप्यूटर में रखते हैं ताकि उसको लोगों की इंफॉर्मेशन के लिए यूज़ कर सकें या अपने बिजनेस की इंफॉर्मेशन के लिए, तो वो रिकॉर्ड, वो लॉजिकली रिलेटेड डाटा की कलेक्शन क्या कहलाती है? डेटाबेस। इसकी यहाँ पे सेवन डेफिनेशंस दी गई हैं, जिसमें आपको जो भी इजी लगती है वो आप कर सकते हैं। और पेपर में अगर इसकी डेफिनेशन आ जाती है, इनमें से कोई भी आप लिखे वो ठीक कंसिडर होगी। उसके बाद दो टर्म्स हैं, एक है डेटाबेस और एक है डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम। इन दोनों टर्म्स के दरमियान एक डिफरेंस है जो कि आपको समझाना ज़रूरी है। जैसे आपका एक स्कूल है तो स्कूल में जो स्टूडेंट्स हैं वो स्कूल की डेटाबेस है, ठीक है, और स्कूल जो है उन स्टूडेंट्स की क्लासेस को मैनेज करता है, उनकी स्टडी को मैनेज करता है, तो स्कूल एक सिस्टम है और वहाँ पे आने वाले स्टूडेंट्स एक डेटाबेस है, ठीक है। इसी तरह कंप्यूटर में जो हम डेटा स्टोर करते हैं वो डेटा एक डेटाबेस है खुद, और उस डेटाबेस को स्टोर करने के लिए हमें कंप्यूटर की तरफ से जो सॉफ्टवेयर प्रोवाइड किया जाता है स्पेसिफिक, वो सॉफ्टवेयर हमारा वो टूल कहलाता है डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम। यहाँ पे डेटाबेस की कुछ एग्जांपल्स दी गई हैं, जैसे एक स्टूडेंट है तो उसका नेम, उसकी डेट ऑफ बर्थ, एज, उसकी क्लास, ये सारी चीज़ें क्या हैं, डेटा। और जिस डेटाबेस, इस डाटा को हम जिस सॉफ्टवेयर में सेव करेंगे वो सॉफ्टवेयर हमारा कहलाएगा डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम। इस नेक्स्ट पैराग्राफ में कुछ भी याद करने वाला नहीं है, आपने जस्ट यहाँ से डेटाबेस की डेफिनेशन और एग्जाम्पल्स करनी है और नेक्स्ट डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम की डेफिनेशन करनी है। तो डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम की डेफिनेशन क्या है? This is a software और tool that is used to manage the database and its users. Next हमारे पास डेटाबेस की इंपॉर्टेंस। डेटाबेस क्या है बेसिकली? डाटा की कलेक्शन, डाटा को सेव करना। तो कौन-कौन सी हमारी लाइफ में ऐसी फील्ड्स हैं जहाँ पे डाटा को सेव किया जाता है? जैसे बैंक्स में हमारे डाटा को सेव किया जाता है, शॉपिंग मॉल्स में हम जब शॉपिंग करते हैं तो हमें एक रिसीप्ट दी जाती है और उसका रिकॉर्ड उनके अपने पास भी होता है, तो वो भी एक डेटाबेस में स्टोर करते हैं डाटा को। प्रोडक्शन में डाटा को स्टोर किया जाता है, यूटिलिटी बिलिंग में डाटा को स्टोर किया जाता है। हर महीने जब कोई बिल आता है आ, मतलब तो उसके ऊपर सारा हमारा डाटा लिखा हुआ होता है, तो वो हर महीने कैसे फेच करते हैं, क्योंकि उसको डेटाबेस में स्टोर किया होता है। कस्टमर सर्विसेज जितनी भी कंपनीज प्रोवाइड करती हैं वो सारी की सारी अपने डाटा को किसी ना किसी जगह पे स्टोर करती हैं, और अगर उनको एक ऐसा सॉफ्टवेयर, ऐसी टूल मिल जाए जहाँ पे वो अपने हज़ारों रिकॉर्ड्स ज़्यादा अच्छे तरीके से स्टोर कर सकें और वो ज़्यादा सिक्योर हों, तो वो चीज़ ज़्यादा बेनिफिशियल होगी। इस तरह डेटाबेस ने इन सब चीज़ों को आज के ज़माने में बहुत इजी बना दिया है। तो जितनी भी कमर्शियल एप्लीकेशंस हैं जिनका मैंने अभी नाम लिया, इन सब में डेटाबेस की जो है वो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस है। इसके अलावा डेटाबेस हर जो है फील्ड में हमारी सोसाइटी में यूज़ हो रहा है और कमर्शियल एप्लीकेशंस के अलावा साइंटिफिक एप्लीकेशंस में भी डेटाबेस ने अपनी इम्पोर्टेंस जो है वो मनवाई है। उसके बाद एक चीज़ हम डिस्कस कर लेते हैं कि डेटाबेस तो कंप्यूटर साइंस में है, एक अप्रोच है कि इसमें डाटा को इस तरह से स्टोर किया जाता है कि उसको जो है फेच करना आसान हो, उसको यूज़र्स को यूज़ करना आसान हो, कंपनी के लिए उसमें बहुत सारी आसानियाँ आ जाती हैं। लेकिन जब डेटाबेस नहीं था तो तब डाटा कैसे स्टोर होता था? जैसे हम सबको पता है अभी भी बहुत से गवर्नमेंट ऑफिसेज में जाएं तो वहाँ पे डाटा को बाय हैंड लिखा जाता है, रिकॉर्ड्स को बाय हैंड रजिस्टर्स पे लिखा जाता है। तो पहले ये वाला सिस्टम था, ठीक है, बाय हैंड फाइल्स या रजिस्टर्स पे डाटा को लिखा जाता था, जो भी डाटा किसी कंपनी या ऑर्गेनाइजेशन को चाहिए होता था। और वो काम एक जो है वो टाइम कंज्यूमिंग काम था और इनएफिशिएंट था, और उसमें बहुत सारा हमें जो है स्पेस चाहिए होती थी उस डाटा को रखने के लिए, और उसके अलावा उसमें लेबर बहुत ज़्यादा लगती थी।
उसके बाद कंप्यूटर में थोड़ी सी तरक्की आई और फाइल प्रोसेसिंग सिस्टम आ गया। फाइल प्रोसेसिंग सिस्टम का क्या मतलब था कि सिंपली जो डाटा उन फाइल्स पे रखा गया है, रजिस्टर्स पे बाय हैंड लिखा गया है, उसको कंप्यूटर के अंदर लिख के सेव कर लिया जाए। तो फाइल प्रोसेसिंग सिस्टम जो था वो सिंपली ये था कि उस जो है बाय हैंड किया गया डाटा का काम उसको ट्रांसफ़र कर लिया, मैनुअल वर्क को ट्रांसफ़र कर लिया कंप्यूटर्स पे। अब फाइल प्रोसेसिंग सिस्टम और डेटाबेस में मेन जो फ़र्क है वो ये है कि फाइल प्रोसेसिंग सिस्टम इतना एफिशिएंट नहीं था। उसमें जो डाटा स्टोर कर लिया जाता था उसको बाद में एडिट करना, उसको चेंज करना, उसकी फॉर्म्स को चेंज करना या उसमें नया डाटा स्टोर करना, ये सब चीज़ें डिफ़िकल्ट हो जाती थी डेटाबेस की निस्बत। डेटाबेस में उससे ज़्यादा अप्रोचेज आई, उससे ज़्यादा टूल्स आई, उससे ज़्यादा सिक्योरिटी और मेंटेनेबिलिटी आई। और अब हमने बेसिक जो डेफिनेशन थी फाइल प्रोसेसिंग सिस्टम की वो देख ली। अब हम देखेंगे कि फाइल प्रोसेसिंग सिस्टम के कौन-कौन से डिसएडवांटेजेस या उसकी करेक्टरिस्टिक्स हैं जिनकी वजह से जो है डेटाबेस सिस्टम उससे ज़्यादा जो है वो ठीक है। फाइल प्रोसेसिंग सिस्टम में हम एक यूनिवर्सिटी की एग्जांपल ले लेते हैं जिसके तीन डिपार्टमेंट्स हैं, जैसे लाइब्रेरी, एग्जामिनेशन डिपार्टमेंट और रजिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट। हर किसी ने जो डाटा है स्टूडेंट्स का वो स्टोर करना है, रजिस्ट्रेशन डाटा की फाइल्स हर किसी के पास, लाइब्रेरी के पास भी सारे स्टूडेंट्स का रिकॉर्ड होना चाहिए, एग्जामिनेशन डिपार्टमेंट के पास भी होना चाहिए और रजिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट के पास भी। तो इसमें क्या था कि तीन फाइल्स बनी अलग-अलग डाटा की और उन तीनों फाइल्स में उस डाटा को अलग-अलग स्टोर किया गया सारे स्टूडेंट्स के। अब इसमें एरर के चांसेस हैं कि जब अलग-अलग फाइल्स में डाटा स्टोर किया गया तो हो सकता है किसी एक स्टूडेंट की कोई इंफॉर्मेशन लाइब्रेरी वालों के पास और हो, एग्जामिनेशन वालों के पास और हो और रजिस्ट्रेशन वालों के पास और हो, क्योंकि तीन डिफरेंट फाइल्स हैं, ठीक है। तो इस चीज़ को कहते हैं प्रोग्राम एंड डाटा इंटरडिपेंडेंस, यानी डाटा जो है वो डिपेंड कर रहा है प्रोग्राम पे। मींस कि अगर प्रोग्राम में कहीं पे भी कोई गलती आती है तो हमारा डाटा भी ऑटोमेटिकली गलत हो जाएगा। तीनों फाइल्स में अगर कहीं पे भी कोई मिसप्रिंटिंग या कुछ भी होता है तो वो डाटा पे इफेक्ट करेगा। तो ये चीज़ फाइल प्रोसेसिंग सिस्टम में एक इसका ड्रॉबैक है जिसको बोलते हैं प्रोग्राम डाटा इंटरडिपेंडेंस। इसकी सिंपल सी एक्सप्लेनेशन आपने इसमें से कर लेनी है और बाकी जो है वो नेक्स्ट इसका है duplication of data, vulnerable to inconsistency, यानी डाटा डुप्लीकेट होता है जो हमें किस तरफ लेके जाता है, इनकंसिस्टेंसी की तरफ। हमारा डाटा कंसिस्टेंट नहीं रहता। किस तरह से अगर एक रिकॉर्ड हमने लिख लिया और दोबारा से हम वैसा ही रिकॉर्ड डुप्लीकेट कर देते हैं तो फाइल प्रोसेसिंग सिस्टम में ये फीचर नहीं है कि वो हमें आइडेंटिफाई कर सके कि डाटा यहाँ पे डुप्लीकेट हो रहा है, जो चीज़ मेजर प्रॉब्लम्स जो है वो क्रिएट कर देती है।
नेक्स्ट, फाइल प्रोसेसिंग सिस्टम के इन कैरेक्टरिस्टिक्स के अलावा अब अगर हम इसको कंपेयर करें डेटाबेस के साथ, तो डेटाबेस इसके मुकाबले में किस तरह से बेहतर है। इसमें देखें कि वही तीन डिपार्टमेंट्स हैं, लाइब्रेरी, एग्जामिनेशन और रजिस्ट्रेशन। अब इन तीनों डिपार्टमेंट्स के पास एक एप्लीकेशन है। कौन सी एप्लीकेशन? डेटाबेस की। एक लाइब्रेरी के पास है, एक एग्जामिनेशन के पास और एक रजिस्ट्रेशन के पास। और मेन स्टूडेंट्स का जो रिकॉर्ड है वो एक यूनिवर्सिटी के डेटाबेस में स्टोर है जो कनेक्टेड है इन तीनों से, और ये तीनों डिपार्टमेंट्स उस एक डेटाबेस से डाटा को फेच कर रहे हैं। अब यहाँ पे वो गलती के चांसेस कम हो गए कि यहाँ पे डाटा डुप्लीकेट होने के चांसेस कम हो गए और यहाँ पे डाटा के इनकरेक्ट और इनकंसिस्टेंट होने के चांसेस कम हो गए, क्योंकि डाटा एक ही जगह पे स्टोर है। अगर वो चेंज होगा तो उसी एक जगह पे होगा, ऐसा कुछ नहीं है कि अगर एक जगह से चेंज हो गया दूसरी जगह से नहीं हुआ तो वो प्रोग्राम डाटा इंटरडिपेंडेंस वाली मिस्टेक भी यहाँ पे नहीं है। तो डेटाबेस की हम कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। One is data sharing. Data sharing का मतलब है जैसे ये तीनों डिपार्टमेंट्स यहाँ पे एक डेटाबेस के डाटा को शेयर कर रहे हैं, तो अगर एक डेटाबेस में डाटा स्टोर है, किसी भी एम्प्लॉय का हो जाए, किसी कंपनी के एम्प्लॉयज का हो जाए या स्टूडेंट्स का हो जाए, तो उसको डिफरेंट सिस्टम्स के थ्रू शेयर किया जा सकता है, लेकिन उसको दोबारा हमें बार-बार हर जगह पे अलग-अलग स्टोर करने की ज़रूरत नहीं है, उसको एक ही जगह पे स्टोर करके डिफरेंट जगहों से एक्सेस किया जा सकता है। डाटा इंडिपेंडेंस, डाटा इंडिपेंडेंट है प्रोग्राम से कि एक जगह पे अगर हम डाटा को चेंज कर देते हैं तो ऐसा नहीं है कि कहीं दूसरी जगह पर वो चेंज नहीं हुआ और उसका इफेक्ट गलत पड़ेगा, क्योंकि डाटा एक ही डेटाबेस में स्टोर है और जहाँ से डाटा को हमने चेंज करना है एक दफ़ा तो उसका कोई इफेक्ट भी किसी चीज़ पे नहीं पड़ना। नेक्स्ट है रिडंडेंसी कंट्रोल, यानी कि डाटा की डुप्लीकेशन कम हो जाती है क्योंकि वो एक ही फाइल में स्टोर है और डेटाबेस में जब भी सेम रिकॉर्ड एंटर करते हैं तो वो वहाँ पे हमें एरर शो करवाता है कि यही वाला रिकॉर्ड आपने पहले भी एंटर किया है, तो इसको आप देखें कि आप कहाँ पे मिस्टेक करें, यानी कुछ ना कुछ चेंज होना चाहिए, तो रिडंडेंसी यहाँ पे कंट्रोल होगी। उसके बाद बेटर डाटा इंटीग्रिटी, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट फीचर है कि डाटा एक सेंट्रल प्लेस पे स्टोर है और वो मैनेज हो रहा है हर जगह से, तो वो डाटा वैलिड है। ऐसा नहीं है कि वो डाटा पुराना हो गया, उसको बहुत अरसे से चेंज नहीं किया गया, अपडेट नहीं किया गया, इसमें अपडेशन अच्छी हो जाती है डाटा की वैलिडिटी, तो इंटीग्रिटी को आप वैलिडिटी भी कह सकते हैं। तो डाटा हमारा वैलिड होता है और उसमें कुछ भी रॉन्ग डिसीजंस या इस तरह की चीज़ें नहीं होती। सो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट फीचर है डेटाबेस का। So this is all about lecture number 1। इसके एक्सरसाइज को अगर आप देखें तो इसमें लिखा हुआ है think about the data that you may want to store about different things around you. तो इसमें आप देख सकते हैं आप किसी स्टूडेंट्स का रिकॉर्ड रखना चाहते हैं, आप कोई मतलब कोई भी रिकॉर्ड ऐसे सेव करना चाहते हैं तो वो क्या कहलाएगी, एक database. This is just for your understanding.
And the other one is list the changes that may arise during the work of any system, let's say railway reservation system. यानी रेलवे की सीट बुक करवानी है, एक सिस्टम है जिसपे आप ऑनलाइन रेलवे की सीट्स बुक करवा सकते हैं, तो उसमें अगर कोई चेंजेस हो सकते हैं तो वो कौन से हो सकते हैं। उसमें रेलवे ट्रेन की टाइमिंग चेंज हो सकती है, उसमें आप अपनी अगर सीट बुक करवा लिया है तो उसका आप देख सकते हैं कि कितनी मैंने सीट्स बुक करवाई हैं और मुझे कौन सी जगह पे करवानी थी, ये वाली करवानी थी या नहीं करवानी थी, यानी अगर आप बार बार उसमें चेंजेस करना चाहें तो कैसे कर सकते हैं। तो ये सारा का सारा उसके पीछे स्टोर डेटाबेस की वजह से पॉसिबल है कि जैसे अगर सीट आपने बुक करवाई है उसको आप कैंसिल आउट करते हैं तो उसकी डेटाबेस में भी वो कैंसिल हो जाएगा और आपकी वो सीट रिजर्व नहीं होगी। इस तरह से डेटाबेस सिस्टम का एक बेनिफिट है, तो इसको आप अपनी ब्रेनस्टॉर्मिंग के लिए पढ़ सकते हैं।